नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel dearguruji पर। सो गाइस, हिंदी के एक और प्रैक्टिस सेट में आप सभी का स्वागत है। आज लाइव नहीं हो पा रहा है जस्ट because of internet, तो इस टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। और आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए फिर से बहुत सारे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। और आज मैं एक टॉपिक से लेकर के आया हूँ, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। यहाँ से एक से दो क्वेश्चन आपके पेपर में ज़रूर से ज़रूर आते हैं, तो वीडियो को अंत तक देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपको Pdf डाउनलोड करना है तो आप Pdf जो है आपको हमारे Telegram ग्रुप पर मिल जाएगा। साथ ही साथ Telegram ग्रुप के अलावा आपको हमारे वेबसाइट पर भी मिल जाएगा। वेबसाइट का जो लिंक है मैंने यहाँ पर नीचे दे दिया है, आप देख सकते हैं। वेबसाइट आप यहाँ से सीधे सर्च कर सकते हैं, Pdf Guruji dot in यहाँ पर मिल जाएगा। अदरवाइज मैंने इस Pdf का जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ पर भी आप क्लिक करके सीधे जो Pdf है डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा इंस्टा की आईडी जो है हमारी ये है dearguruji, बस आपको at the rate dearguruji search करना है, आपको जो इंस्टा की प्रोफाइल है देखने को मिल जाएगी। आप वहाँ पर भी हमें फॉलो कर लीजिए। आपके जो भी सवाल हैं, जो भी डाउट हैं, आप पर्सनल मैसेज करके हमसे वहाँ पर पूछ सकते हैं। आपको जो सॉल्यूशन है मिलेगा। साथ ही साथ मैं वहाँ पर पर डे थोड़ी बहुत जो जीके की ट्रिक्स है, जो क्वेश्चन है वहाँ पर पोस्ट करता रहता हूँ, तो आपके लिए वो भी बेनिफिशियल हो सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को। तो पहला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, जल्दी जल्दी ख़त्म करेंगे कि जिसका कोई शत्रु पैदा ही ना हुआ हो। तो भाई याद रखिएगा, जिसका कोई शत्रु पैदा ही ना हुआ हो उसको क्या बोला जाता है, अजात शत्रु। ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए क्या कह रहा है कि धन को व्यर्थ ही खर्च करने वाला क्या कहलाता है। तो याद रखिएगा भाई, धन को व्यर्थ ही खर्च करने वाला अपव्ययी कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका डी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन बहुत ही आसान सा है कि जिसके हस्ताक्षर नीचे अंकित हो। याद रखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जिसके हस्ताक्षर जो है नीचे अंकित हो तो उनको क्या बोला जाता है, उनको बोला जाता है अधो हस्ताक्षरकर्ता, ना कि हस्ताक्षर, ना कि हस्ताक्षर, ना कि अनुमोदन। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार की तरफ बढ़ते हैं। कह रहा है कि आवश्यकता से अधिक धन के त्याग का क्या अर्थ है। तो भाई आवश्यकता से अधिक धन के त्याग, त्याग का बेसिकली मतलब क्या होता है, अपरिग्रह। यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर इसका बी है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, अपरिग्रह। क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पर कह रहा है कि भविष्य में होने वाला, तो भाई भविष्य में होने वाला इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा, तो भविष्य में होने वाला इसको बोलते हैं भावी। ठीक है, भविष्यवक्ता यानी कि जो भविष्य के बारे में बताता हो, पुरातन जो बहुत प्राचीन होता है, अतीत ये भी आप सभी को पता है क्या होता है। अगला देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है कि कुश की नोक सी तीख बुद्धि को क्या कहते हैं। भाई कुश की नोक सी तीख बुद्धि, बेसिकली नोक सी तीख बुद्धि को क्या कहा जाता है, उनको कहा जाता है कुशाग्र बुद्धि, क्योंकि कुश की नोक सी तीख तीखी बुद्धि को कहते हैं भाई हम लोग कुशाग्र बुद्धि। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी है दोस्तों यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है कि शुद्ध आत्मा का मनुष्य क्या कहलाता है। देखिए ध्यान से क्वेश्चन कह रहा है कि शुद्ध आत्मा का मनुष्य, तो शुद्ध आत्मा कह रहा है तो यहाँ पर हो जाएगा शुद्धोधन। यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका डी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, शुद्धोधन। अगला देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि जो चित्त के साथ कार्यशील हो उसके लिए एक शब्द क्या है।
क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर आठ है कि जो चित्त के साथ कार्यशील हो उसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? उसके लिए एक शब्द हो जाएगा चित्तशील, यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका डी है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आते हैं, कह रहा है कि जिसके द्वारा अभियोग लगाया गया हो उसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा भाई? जिसके द्वारा अभियोग लगाया गया हो, आप देख सकते हैं, तो उसके लिए एक शब्द हो जाएगा आपका अभियोक्ता। ठीक है, अभियोक्ता, ऑप्शन नंबर जो इसका डी है वो यहाँ पर करेक्ट होगा। दस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि मन के किसी ओर प्रवृत्त होने या उससे हटने की अवस्था, मन के किसी ओर प्रवृत्त होने या मन के किसी ओर हटने की जो अवस्था है वो क्या कहलाती है? उस अवस्था को हम लोग कहते हैं मनोवृत्ति। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन दोस्तों कह रहा है कि अधिकारों की प्राप्ति के लिए बनाया गया संगठन। तो भाई अधिकारों की प्राप्ति के लिए, क्वेश्चन को समझिएगा, उस संगठन को संघ बोला जाता है। संघ आप सभी ने सुना होगा, संघ जो होता है वो अधिकारों को लड़ने के लिए, अधिकारों की प्राप्ति करने के लिए बनाया जाता है। बारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कर्ण को अधिरथ सूत कहा जाता है और अधिरथ का अर्थ क्या होता है? अब देखिए कर्ण को अधिरथ सूत कहा जाता है और अधिरथ का मतलब क्या होता है? अधिरथ का जो अर्थ होता है वो होता है रथ हाँकने वाला, यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका ए है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर आपका तेरह कि आस्तिक संक्षिप्तीकरण है। आस्तिक जो है संक्षिप्तीकरण किसका है, यानी कि आस्तिक का मतलब क्या होता है? देखिए नास्तिक मतलब होता है भगवान में आस्था रखने वाला, और आस्तिक का मतलब क्या होता है भाई? जो ईश्वर के प्रति आस्थावान, सॉरी आस्तिक का मतलब क्या होता है? भगवान के प्रति आस्थावान, मैंने उल्टा बोल दिया। नास्तिक का मतलब होता है जो भगवान में आस्था न रखता हो। तो ऑप्शन जो इसका बी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि दावाग्नि शब्द का अर्थ क्या है? क्वेश्चन नंबर चौदह ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर सिंपल सा पूछा गया आपसे, दावाग्नि शब्द का जो अर्थ है आपका क्या हो जाएगा? तो इसका अर्थ होता है दोस्तों आपका जंगल में लगने वाली आग। ठीक है, जंगल में लगने वाली आग को दावाग्नि बोलते हैं। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि जल में लगने वाली आग को क्या कहते हैं, आप लोग को बताना है। और मैंने पेट वाली तो आपको ऑलरेडी बता रखी है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह से उन्नीस के लिए यहाँ पर वही उचित शब्द चुनना है। तो कह रहा है कि ज्ञान प्राप्ति की इच्छा, देखिए ज्ञान प्राप्ति की इच्छा रखने वाला, तो भाई जो ज्ञान प्राप्ति की इच्छा रखने वाला होता है वो आपका जिज्ञासु कहलाता है, जिसके अंदर जिज्ञासा होती है, जिसको कुछ ना कुछ जानने, देखो ज्ञान प्राप्ति की इच्छा है, जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु ही कहलाता है। इसी तरह सोलह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि जो किए गए उपकार को ना मानता हो, तो याद रखिएगा भाई जो किए गए उपकारों को नहीं मानता है, ना मानता है, उसको क्या बोलते हैं? कृतघ्न बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो इसका ए है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इसी तरह सत्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि जो हर समय दूसरों के दोष खोजता हो, तो भाई जो हर समय दूसरों के खोज, दूसरों के दोष खोजता हो उसको क्या बोलते हैं? पर छिद्रान्वेषी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको इंपॉर्टेंट टिक कर दे रहा हूँ मैं, इसको नोट कर लीजिएगा। जो हर समय दूसरों के दोष खोजता है उसको क्या बोलते हैं? पर छिद्रान्वेषी। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि सौतेली माता के लिए प्रयुक्त शब्द शब्द। भाई सौतेली माता को और क्या बोला जाता है? तो सौतेली माता को विमाता भी बोला जाता है। तो यहाँ पर याद रखिएगा ऑप्शन जो इसका ए है वो करेक्ट होगा, सी करेक्ट नहीं होगा। अगला यहाँ पर कह रहा है जिसे जीता ना जा सके, भाई जिसे जीता ना जा सके उसे क्या बोलेंगे हम लोग? तो जिसे जीता ना जा सके उसे अजेय बोलेंगे, ठीक है, अजेय, जिसे जीता ना जा सके। इसी तरह क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी कह रहा है कि जो इंद्रियों से परे हो उसे क्या कहेंगे? तो भाई जो इंद्रियों से परे हो उसे कहा जा जाएगा क्या भाई? जितेंद्रिय, ठीक है, जो इंद्रियों से परे हो मतलब जो इंद्रियों का पूरा ज्ञान हो तो जितेंद्रिय हो जाएगा। अगला देखिए क्या कह रहा है कि नींद पर विजय प्राप्त करने वाला, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? अब भाई नींद पर विजय कौन प्राप्त किया था? गुड़ाकेश। तो यहाँ पर कुछ लोग जवाब सोच रहे होंगे ऑप्शन नंबर सी, बट यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो पहली बार आपको देखने को मिलता है। तो गुड़ाकेश जो है यहाँ पर क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कम बोलने वाला, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? कम बोलने वाला क्या होता है भाई? मितभाषी, चपल, वाचाल या मूर्ख। तो भाई जो कम बोलता है उसको मितभाषी बोला जाता है, ठीक है। और वाचाल तो बहुत, वाचाल जो बहुत ज़्यादा बोलता है उसको वाचाल बोलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि छाती के बाल, सॉरी छाती के बल चलने वाला, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? छाती के बल चलने वाला, तो छाती के बल चलने वाला उरग होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ऑप्शन नंबर जो इसका ए है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि सिर से लेकर पैर तक, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? सिर से लेकर पैर तक इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो सिर से लेकर पैर तक इसके लिए एक शब्द हो जाएगा अपाद मस्तक। क्या हो जाएगा दोस्तों आपका? अपाद मस्तक, यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि जिसकी भुजाएँ घुटनों तक लंबी हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? जिसकी भुजाएँ जो हैं घुटनों के लिए, घुटनों तक लंबी हो उसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? उसके लिए दोस्तों एक शब्द हो जाएगा आपका अजान बाहु, यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका ए है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, अजान बाहु। आते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस की तरफ, तो देखिए कह रहा है उपन्यास से संबंधित इसके लिए एक शब्द जो है क्या होगा? उपन्यास से संबंधित इसके लिए एक शब्द जो है आपका क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा दोस्तों उपन्यास से संबंधित इसके लिए एक शब्द हो जाएगा औप-, औपन्यासिक। तो ऑप्शन नंबर जो देखिए उपन्यास से संबंधित उपन्यासकार तो होता है जो उपन्यास लिखता है, लेकिन उपन्यास से संबंधित आपका ये होता है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, ध्यान से देखिएगा। पानी पीने की इच्छा, सॉरी पीने की इच्छा से लिखा गया है, पीने की इच्छा के लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? अब देखिए पीने की इच्छा की अगर हम बात करते हैं तो उसको बोलेंगे हम लोग पिपासा, और प्यासा का मतलब होता है जिसको प्यास लगी हो, जिसको पानी पीने की इच्छा होती है।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, मछली के समान आँखों वाली, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? भाई मछली के समान आँखों वाली, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? मृगनयनी तो आपका होता है जो हिरन के समान आँखों वाली हो, और यहाँ पर दिया गया एक option, option number C Meenakshi. तो मीनाक्षी का मतलब क्या होता है? मछली के समान आँखों वाली। क्लियर है? अगला क्वेश्चन कह रहा है आपसे यहाँ पर कि मूल से संबंधित के लिए एक शब्द जो है क्या होगा? मूल से संबंधित के लिए एक शब्द जो है आपका क्या हो जाएगा? मौलिक, उद्गम, त्वरित या लिपि। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखते हैं यहाँ पर इसका जो करेक्ट आंसर है आप लोगों में से कौन देता है। ये आपका जो है होमवर्क करने वाला क्वेश्चन नंबर 29। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि जिस व्यक्ति की पत्नी मर गई हो उसे क्या कहा जाता है? तो जिस व्यक्ति की पत्नी मर गई हो उसे क्या कहा जाता है? देखो जिसका पति मर गया हो उसे विधवा बोला जाएगा, लेकिन जिसकी पत्नी मर गई हो उसको क्या बोला जाएगा? उसको बोला जाएगा विधुर। तो ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? इसके अलावा दोस्तों जितने भी लोग को Pdf डाउनलोड करना है वो लोग हमारे Telegram ग्रुप से जुड़ जाएँ, आपको Pdf वहाँ पर मिल जाएगा। साथ ही साथ आपको वेबसाइट पर भी मिल जाएगा। वेबसाइट का लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और जो मैंने होमवर्क दिया है उसका जवाब भी दीजिएगा। इसके अलावा अगर आपके और भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अभी के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अभी के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में।